असलाम अलेकुम खुश्यामेदी दर वलकम टो अनिमेलिया डॉट पे के मैं हूँ आपका वैड डाटर फुरकान मैं आज आप से डिसकस करूंगा कि आपकी कैट को डेली बेसिस पे कितनी वाटर की कौंटिटी नीड होती है इसके लावा मैं आज आप से कुछ फैक्टर्स भ पहले कानली चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा बेल अकम दुबा दिजिएगा ताके आपको फुचर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके चलें आएए शुरू करते हैं अगर आपकी कैट अडल्ट स्टेज पर है और उसका वेट आल्मोस 4.5 केजी है तो उसकी जो वाटर की क्वांटिटी डेली बेसिस पर नीड होगी वह 270 एमल प्लस मानस 40 हो सकती है प्लस मानस इसलिए के कुछ ऐसे फैक्टर्स इन्वाल्व होते हैं कुछ ऐसा अगर आपके अनिमल के अंदर कोई ऐसा प्रॉब्लम चाहरा है जिसमें उसकी वाटर की क्वांटिटी जादा भी हो सकती है और उसको कम भी जुरूरत हो सकती है इसमेंस में से इन्वालव होते हैं सब्सक्रण है जी एए प्रॉब्लम यनी गेस्रोंत सटार्न प्रॉब्लम लाइक या वमिटिंस कर रहे हैं या वीटिंग करेंब Concern इसके लाब़ा अगर कोई डायर वगरा लगा हुआ तो उसमें अक्सरोकात वाटर की कंजंप्शन ज्यादा हो जाती है सेकिंड प्रॉब्लम है किड्नी प्रॉब्लम या पिर यूदिनी ट्रेक इफेक्शन संटाइम ऐसा होता है किड्नी प्रॉब्लम हो तो जादा से प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहे होते तो उस कंडिशन में भी आपका जो एनिमल है वो ज़्यादा पानी पी सकता है फॉर्थ प्रॉब्लम है यानि फ़र्ट फैक्टर है वह ट्रीट अगर आप अपने एनिमल को ट्रीट प्रॉइड करते हैं तो उसमें आपके एनिमल को अक factors हैं वो involved हो सकते हैं like आपका सीजन है वो भी involved हो सकता है के summer ये winter आपके अनिमल का metabolism भी different होता है hebर आपके पास more than one get are तो हो सकता है कि एक animal को ज्यादा प्यास लगे और एक को कम लगे ये इसके पीना वहन सकते हैं कि ये कोई hard and fast rule रही है कि आपने सिर्फ इसी पर रहना है कि 270 ml प्लस मैनस ही उसने पीना है ये कोई ऐसा rule रही है कि ये इतना ही रहेगा लेकिन ये इसलिए मैंने आपको बताया कि at least इतना उसको daily basis पर पानी पीना चाहिए अगर आपके animal का water consumption है वो कम है आपको पता होना अपने वेट से कंसल्ड करें इसके लबवा डिपेंड करता है फूड भी अगर आप अपने animal को जो मार्किट से वेलेबल फूड है लाइक ड्राइफूड तो ड्राइफूड में बेसिकली जो water की quantity होती है वो 10% होती है इसके लाबवा जो ड्राइफ फूड है उसके अंदर अगर वेट फूड दे रहे हैं तो उसकी वाटर की कंजम्शन कम होगी इसके लबवा अगर आप homemade फूड दे रहे हैं तो it's up to you कि आप किस ट्राइफ का फूड दे रहे हैं उसमें क्या क्या चीज़ें हैं उसके अंदर water की quantity जादा है वो आप पर ही depend करता है कि आप अपने animal को daily basis पे water की जो consumption है वो routinely देखते रहा करें यह आपके animal के लिए बेतर है क्योंकि एक वाटर एक ऐसा nutrient है जो के बहुत सारे functions को बहुत सारे body के mechanism को maintain रखने के लिए जरूरी होता है इसलिए daily basis पे इस चीज़ को note करते रहा करे I hope कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आई हो झाल